हेलो एवरिवन आज हम देखेंगे शोधन कर्म की बारे में शोधन कर्म शलोक देखते हैं सरुप्थम इस्थानाद बहिर नेद उर्धम अदश्च मल संचयम देश अंशोधनम तत स्याद देवदाली फलम यथा जो द्रव शरीर में शरीर के मल संचय को ओड़ देखता अदो मारग से बाहर निकालने का कारिय करता है उसे शोधन कते हैं या शंशोधन कते हैं शोधन इसका प्रिया है शोधन शंशोधन तो कौन से द्रव है जो द्रवे शरीर के मल संचय को जो शरीर में जो मल संचय हो चुका है इकटा हो चुका है उसको उर्दवा या अदो मार्ग उपर से या नीचे के मार्ग से उर्दव या अदो मार्ग से बाहर निकालने का कारी करता है उसे शंशोधन करते हैं एक्जाम्पल देखते हैं देवदाली फल देवदाली का जो फल है वो शोधन कर्म करता है ठीक है शोधन के पांच प्रकार बताएं अचार्या शुशूत में निरोबस्ती वमन वीरेचन शीरो वीरेचन और रक्तमोक्षन ठीक है एक बार और देख लेते हैं डेपिनेशन जो द्रवे शरीर के मल संचय को उड़्द तता अदो मार्ग से बाहर निकालने का कारिया करता है उसे शोधन करते हैं इक्जाम्पल देवदाली शोधन पांच प्रकार के होते हैं निरोबस्ती वमन वीरेचन शीरो वीरेचन रक्तमोक्षन ठीक है और आचारी चरक और आचारी आशाई बाईर आशाई याने शरीर जो बाहर आशाई हो और अभेंतर आशाई दो बेद बताए शालंग दाटे